आज आधार पर इस कार्यक्रम में यहाँ पर उपस्थित सभी वीएलई भाइयों, सीएससी के माननीय सीईओ श्री दिनेश त्यागी जी, सीएससी के अन्य सभी अधिकारीगण, मेरे साथी अधिकारीगण श्री अशोक कुमार जी, सर्वप्रथम मैं श्री दिनेश त्यागी जी को उनका आभार प्रकट करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे यहाँ पर बुलाकर आज हमारे भारत की जो युवा शक्ति है उनसे रूबरू होने का एक बहुत अच्छा अवसर दिया और इस बात का अवसर दिया कि आपसे हम कुछ बातें कर सकें। यद्यपि जो हमें प्रोग्राम दिया गया है उसके हिसाब से मेरे और अशोक के अलग अलग प्रस्तुतिकरण है, परंतु हम लोगों ने थोड़ा इसमें चेंज किया है। मैं आपसे जनरल पाँच छः मिनट बातें करूंगा, फिर अशोक आपको जो आधार के बारे में एक प्रस्तुतिकरण देंगे जिसमें क्या नई चीज़ें हम लोग कर रहे हैं, जिसमें हमें आपका सहयोग चाहिए, उसके बारे में बताया जाएगा। सर दोस्तों, आपको पता है दुनिया की आबादी सात अरब से भी अधिक है। विश्व बैंक ने आधार की तरह एक एक पूरा प्लेटफॉर्म बनाया है जिसको कहते हैं ID for D, which means ID identification for development, विकास पहचान के जरिए। उसकी यदि आप रिपोर्ट पढ़ते हैं तो वो रिपोर्ट बताती है कि सात अरब से अधिक आबादी में आज भी, ये जो आंकड़ा है थोड़ा पुराना है, आधार से पुराना है, जब आधार शुरू हुआ था उस समय का आंकड़ा है, दो अरब से लोगों के, दो अरब से भी अधिक लोगों के पास सरकार द्वारा दिया गया ऐसा कोई पहचान पत्र नहीं है जिससे वो साबित कर सकें कि वो कौन है। यदि मेरा नाम NARENDRA BHOOSHAN है तो मैं कहीं पर जाकर ये प्रूव कर सकूं कि मैं NARENDRA BHOOSHAN हूं। खास तौर पे समस्या उनके लिए और बढ़ जाती है यदि आप किसी बाहर जाकर रोजगार प्राप्त करते हैं। ये जो दो अरब लोग हैं उसमें से अधिकांश लोग, वही रिपोर्ट कहती है कि अधिकांश लोग, एक बहुत बड़ा प्रोपोर्शन, बहुत बड़ा अनुपात साउथ एशिया, जिसमें भारत एक सबसे बड़ा कंट्री है, और अफ्रीका में है, उसमें से भी एक बहुत बड़ा अनुपात महिलाओं का और बच्चों का है। वही रिपोर्ट ये कहती है कि गरीबी का एक मूल कारण, बहुत चीजें करनी पड़ती हैं गरीबी से को दूर करने के लिए, परंतु सबसे बड़ी जरूरत है कि आप अपनी पहचान साबित कर सकें। तो उनके पास एक ऐसी आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट ना होना जिसके माध्यम से वो प्रूव कर सकें कि ये कौन है, नंबर वन। नंबर दो, उनकी जगह पर कोई दूसरा उस आइडेंटिटी को दिखा दिखाकर वो लाभ जो सरकार उनको देना चाहती है या प्राइवेट सेक्टर या किसी भी तरह से जो सर्विस उनको मिलनी चाहिए, जो लाभ उनको मिलना चाहिए, कोई दूसरा उनके बिहाफ पे प्राप्त न कर लें। हमारे आज माननीय मंत्री जी ने, हमारे सीईओ UIDAI साहब ने, दिनेश त्यागी सर ने बहुत अच्छे से पीडीएस की एग्जांपल देकर एक्सप्लेन किया, इस तरह की चीज़ों को एक्सप्लेन किया। जब पहचान है तो पहचान के माध्यम से फाइनेंशियल इंक्लूजन, यानी कि पैसे ऐसे जो लिंक्ड जितनी सुविधाएँ हैं, क्योंकि पैसे के बिना रोजगार गरीबी दूर नहीं हो सकती है, तो वो फाइनेंशियल इंक्लूजन उसी के थ्रू होता है। और आप सबको मालूम है बीसी सर्विस के माध्यम से, डिजिटल पेमेंट के माध्यम से बैंक अकाउंट खोलकर पैसे का लेन देन अलाउ करके उन लोगों को पेंशन कैसे विड्रॉ करनी है। एक विधवा महिला जिसके लिए तीसरे चौथे गांव में जो एक एटीएम 10 किलोमीटर दूर है वहां जाना संभव नहीं होता, आप ये सब कर रहे हैं। आधार, सीएससी और वीएलई, ये मेरे ख्याल से तीन ऐसी चीजें हैं जो एक दूसरे से जुड़ी हैं, जो हमारे प्रधानमंत्री जी का एक सपना नए भारत का है, ये करप्शन फ्री इंडिया, उसकी तरफ ये तीनों I think शक्तियां मिली हैं। मैं आज से छः सात साल पहले यूपी में बिजली विभाग के एमडी के पद पर कार्यरत था। मुझे ध्यान है उस समय सीएससी 2008-9 की बात है, तो सीएससी शुरू हुए थे और यूपी को तीन भागों में बांटा गया था। तो जब हमने ढूंढना शुरू किया कि हमारा बिजली का बिल लेने के लिए हम जगह जगह पर वीएलई को ऑथोराइज कर दें, तो पता चला ये कंपनी उस टाइम जो है तीन पार्ट में जो बंटा था वो कुछ बंद होने की कगार पर थे। परंतु आज उसके बाद अब मैं जब से आधार में जुड़ा हूँ, मैं देख रहा हूँ, पता चल रहा है, परंतु आज सामने आकर उस I think शक्ति को देखने का एक अवसर मिला। और ये क्रांति, ये एक संगठन, ये एक जो है मूवमेंट आज इतनी स्ट्रांग हो गई है, उसके लिए निश्चित तौर पर मैं दिनेश त्यागी जी की लीडरशिप को, हमारे माननीय मंत्री जी की लीडरशिप को और आप सबकी युवा शक्ति को निश्चित तौर पर साधुवाद देना चाहूँगा और प्रसन्नता व्यक्त करना चाहूँगा। आधार के बारे में आज आधार एक डिजिटल इंडिया के अंदर आधार एक ऐसी पहचान के तौर पर उभरा है कि आज बड़े-बड़े देश, वर्ल्ड बैंक, लगभग सभी देश, मेरे ख्याल से लगभग 100 देश भारत से आधार के बारे में सीखना चाहते हैं। लगभग हर हफ्ते मेरी मुलाकात एक फॉरेन डेलीगेशन से होती है जो आधार के बारे में जानना चाहता है। कभी बांग्लादेश, श्रीलंका, अबू धाबी, अभी आसियान के 10 कंट्रियों के एम्बेसडर अभी पिछले 3 दिन पहले तो आधार के बारे में जानना चाहते हैं। विश्व बैंक ये कहता है उसकी यदि आप जो दुनिया की सबसे बड़ी एक इकोनॉमिस्ट मैगजीन है वो छापती है कि एक गाँव में जहाँ पर लगभग बिजली के बारे में भी सोचना संभव नहीं है, एक छोटे से मोबाइल के माध्यम से एक महिला मतलब जिस तरह से लेन देन कर सकती है, जिसको उसने डिस्क्राइब किया है और कहा है कि यू जो दुनिया का सबसे बड़ा शहर गिना जाता है, हिंदी सबसे आगे का शहर, यूएस में न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क में मैनहट्टन, मैनहट्टन की ये टेक्नोलॉजी है जो आज इंडिया के सबसे सुदूर गाँव में पहुँच चुकी है। उसका ये कहना है कि ये जो टेक्नोलॉजी जब वो डिस्क्राइब करता है तो वो पूछता है भी ये टेक्नोलॉजी कहाँ की होगी, तो वो बताता है भी ये टेक्नोलॉजी आप सोच रहे होंगे कि यूएस के मैनहट्टन की होगी, परंतु ये टेक्नोलॉजी भारत के किसी दूर गाँव की जो सबसे गरीब महिला है उसको ये लाभ पहुंचाया जा रहा है और उसके पीछे की शक्ति आप लोग हैं। एक होता है कि किसी भी देश का विकास धीरे धीरे होता है, धीरे धीरे लोगों तक फायदा पहुँचता है, और ऐसे पूरी दुनिया में बहुत कम देश ऐसे हैं जिसके लिए टर्म है लीप फ्रॉग, कि उन्होंने विकास की क्रांति में एकदम जंप किया, धीरे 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 जाने की बजाय। यद्यपि हमारे भी निश्चित तौर पे कंट्री को यहाँ तक पहुँचने में सत्तर लगे, परंतु हम इस आधार, इस क्रांति, डिजिटल क्रांति जो हमारा डिजिटल इंडिया प्रोग्राम है जिसको आपने गांव-गांव तक पहुँचाया है, उसी का ये परिणाम है कि आज इंडिया लगभग विकास के मामले में एक लीप फ्रॉग विकसित कंट्रियों में जाने के लगभग दरवाजे पर खड़ा हो गया है, और उसमें भारत की जो युवा शक्ति है उसका सबसे बड़ा रोल है। आधार के बारे में यद्यपि अशोक आपको बताएँगे, परंतु दो चार बातें मैं कहना चाहूँगा। आधार के बारे में माननीय मंत्री जी ने भी कहा कि कई बार लोगों को गलतियाँ होती हैं, परंतु आधार का सबसे बड़ा फायदा, ये आज सबसे बड़ा एम्पावरमेंट, शक्ति का टूल है। किसके लिए? गरीब के लिए। अमीर आदमी के पास पहले से भी बहुत ऐसे डॉक्यूमेंट थे जिससे वो अपनी आइडेंटिटी को साबित कर सकता था। वो विदेश घूमता था, उसके पास पासपोर्ट था, उसके पास गाड़ी थी तो उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस भी था, उसके पास बहुत सारे साधन थे, बैंक में उसका अकाउंट था। परंतु जो हमारी तीस प्रतिशत जनसंख्या गरीब थी, उसके पास किसी तरह का कोई डॉक्यूमेंट नहीं था, बैंक अकाउंट खोलना बहुत मुश्किल था। यदि वो अधिक रोजगार, कोई अधिक आमदनी के लिए, रोजगार के लिए दूसरे शहर में जाता था, आपने देखा होगा दिल्ली, मुंबई, बड़े-बड़े शहरों में हमारे पूरे इंडिया से लोग आते हैं, ईस्टर्न इंडिया साइड से ज़्यादा आते हैं, उनको दूसरे प्रदेश में जाकर वहाँ पर अकाउंट खोलना अपने आप में एक बहुत बड़ी समस्या थी। मैं यूपी में कई जिलों में मैंने जिलाधिकारी के पद पर कार्यरत किया। अक्सर मुझे ऐसी समस्याओं से जूझना पड़ता था कि पंजाब, दिल्ली से जो लोग मजदूरी करके छः महीने बाद अपने प्रांत बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश और आगे जाते थे, अक्सर वो जहर खुरानी का शिकार हो जाते थे। ट्रेन में एक ऐसा व्यक्ति उनको आके मिलता था जो उनको, उनके साथ एक्टिंग करता था कि मैं उसी गांव का हूँ, उनकी भाषा बोल लेता था। थोड़ी देर में उनको बिस्किट चाय खिलाता था, जिससे वो जो सारी आमदनी जो छः महीने अपना परिवार छोड़कर वो दूसरे दूसरे राज्य में अपने परिवार को छोड़कर कमाई करते थे, उसको वो छीन लेता था। और ऐसी मैंने मेरे ख्याल से अपने पाँच छः साल के जिलाधिकारी कार्यकाल में कम से कम पचास ऐसी घटनाएं देखी होंगी, जो मैं मात्र तीन चार जिलों में, तो आप सोचिए यूपी के सत्तर जिलों में या और पूरे इंडिया में इस तरह की कितनी समस्याएं हों। आज आप सब जानते हैं कि इन समस्याओं का निराकरण किस ढंग से हमने इस सूचना क्रांति के माध्यम से आधार को एज ए प्लेटफॉर्म यूज करके, आधार के ऊपर एप्लीकेशनें विकसित करके, जिसमें आपकी डीजी पे, भीम आधार के बारे में मंत्री जी ने बताया, भीम एप्लीकेशन के बारे में बताया कि आप कहीं से भी पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। घर में बूढ़ी माँ है, बूढ़े माँ बाप हैं, बच्चा स्कूल जाना चाहता है, उसको अपना स्कूल छोड़ के या किसी मेंबर को रोजगार छोड़ के पंद्रह किलोमीटर दूर एटीएम ढूंढने नहीं जाना पड़ता और वो सुविधा उसको घर बैठे मिल जाती है। तो आधार ने आज ये क्रांति लगभग पूरे इंडिया में पहुंचा दी है। इसकी आधार की कितनी सेवाएं इसके बेसिस पे बनाई जा सकती हैं, उसकी कोई लिमिट नहीं है। मैं एक तरफ एनरोलमेंट और अपडेशन का काम देखता हूं पूरे भारतवर्ष का, अब दूसरी तरफ जो एप्लीकेशंस हैं, डीबीटी, फाइनेंशियल इंक्लूजन, जितनी भी नई नई स्कीम रोल आउट होती हैं उसको भी देखता हूं और मैं हैरान रह जाता हूं जब लोग आकर बताते हैं नई नई चीज़ें कि क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। As a tool of empowerment, as a tool of good governance, आपको पता है एक होता है भी सरकार अच्छे से काम करे, सरकार निष्पक्षता से ईमानदारी से काम करे, उसके बारे में आप पढ़ रहे होंगे कि पचास हजार करोड़ से अधिक की सरकार का जो खर्चा है डीबीटी स्कीमों के माध्यम से बचा है, एलपीजी, पीडीएस सभी प्रकार की स्कीमों में, जो कि जो असली जरूरतमंद व्यक्ति था, जो लाभार्थी एलिजिबल था, उसको ना मिलकर, योग्य व्यक्ति को ना मिलकर अयोग्य व्यक्ति उसको ले लेते थे। कल ही हम एक रिपोर्ट देख रहे थे आंध्र प्रदेश की पीडीएस में, जहां पे लगभग 3.62 करोड़ पूरे इंडिया में फर्जी राशन कार्ड अलग किए गए हैं, परंतु जब 100 लोगों को जिनके अब राशन कार्ड सही है उनमें से भी तेरह व्यक्ति राशन उठाने नहीं आते हैं, और बड़े शहरों में जैसे हैदराबाद में तो पहले एक राशन विक्रेता वो सारा राशन, हमारे सीईओ साहब एग्जाम्पल दे रहे थे कि सारी चीनी दो दिन में बिक जाती थी, मिट्टी का तेल है। जिलाधिकारी हम इसी बातों को लेकर लड़ते रहते थे, पूरा एक टैंकर को ट्रेस कर रहे हैं केरोसिन ऑयल का, तो जिले से बाहर निकला उस टाइम उसको पकड़ो, इस तरह की चीज़ें व्यापक थी। तो अब केवल इसी अंगूठे ने, जो अंगूठा जो कि आधार सर्वर से जाकर आपकी पहचान स्थापित करता है, और ये अंगूठा दूसरे व्यक्ति के पास नहीं है, राशन कार्ड दूसरे व्यक्ति के पास हो सकता है, फोटो खींच लेगा वो आपके नाम की एंट्री कर देगा, परंतु ये अंगूठा पहचान।
के तौर पर एक ऐसा सशक्त माध्यम है उस व्यक्ति को कि उसका अपना अधिकार उसको मिले। सर्विस डिलीवरी के लिए आज पासपोर्ट में ऐसी व्यवस्था है कि आप अपना आधार कार्ड दे दीजिए, उसके साथ दो, दो डॉक्यूमेंट और दे दीजिए, कोई पुलिस वेरिफिकेशन नहीं, तीन दिन में आपको आपका पासपोर्ट मिल जाएगा। ऐसी ऐसी उदाहरणें, तो इसलिए आप भी, क्योंकि आप ऑथेंटिकेशन भी करते हैं, आप पूरा सिस्टम सोचते हैं किस तरह की लोगों की समस्याएँ अभी हैं जिनका निराकरण होना चाहिए, आप वो भी एक माध्यम बन सकते हैं, क्योंकि आप आधार सिस्टम को बहुत अच्छे से समझते हैं कि गाँव के लोगों की ये समस्या है और आधार की यदि ऐसी कोई एक एप्लीकेशन बन जाए जिसको सीएससी के थ्रू रोल आउट किया जा सकता है, उसमें पब्लिक की ये समस्या का निराकरण हो सकता है। ये आपसे बेहतर वो फीडबैक कोई नहीं दे सकता। इसलिए कृपया करके उस बारे में भी सोचें। जो भी व्यक्ति आपके पास सेवा लेने आता है उससे पूछा किस तरह की समस्या है, और चूँकि आपने, मैंने देखा 300 सेवाओं को आप उपलब्ध करा रहे हैं, तो आप तुरंत सोच लेंगे कि अच्छा इस तरह का सोल्यूशन वहाँ पे है, यहाँ भी ये सोल्यूशन दिया जा सकता है। इस आधार की जो खूबी है और किसी आइडेंटिटी की ऐसी नहीं होती कि ये पोर्टेबल है, ये कहीं भी 24 घंटे कहीं भी, यदि मैं NARENDRA BHOOSHAN में पंजाब का रहने वाला हूँ, उत्तर प्रदेश का आईएएस अफसर हूँ, आजकल भारत सरकार में नौकरी कर रहा हूँ, तो कहीं भी मैं अपना आधार बनवा सकता हूँ। कहीं भी 24 घंटे किसी भी सेंटर में चले जाइए जहाँ ऑथेंटिकेशन की सुविधा है, मेरे को सेवा मिल सकती है 24 घंटे। आपने कहा आप 11 बजे तक रात को काम करने को तैयार हैं, तो इसका मतलब सरकार की पहुँच 11 बजे तक आपके गाँव में पब्लिक को हो गई। ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है और इसके बेसिस पे अभी ऐसी पचासों चीजें और हो सकती हैं। आप सोचिए, दिल्ली में मैं जब भी ट्रैफिक पे लाइट रुकती है, बच्चे अक्सर मिलते हैं, उनसे बात करता हूँ, तो उनसे पूछता हूँ कहाँ से आए, तो कई कहेंगे राजस्थान से आए, पूरे परिवार के साथ वो सड़क किनारे बेच रहे हैं। उनसे पूछता हूँ स्कूल में पढ़ रहे हैं, कह रहे हैं हाँ वहाँ तो पढ़ रहे हैं, पर अभी 3 महीने के लिए हम यहाँ पे काम करने आए हैं। तो बच्चे को मिड डे मील की सुविधा राजस्थान बिहार का बच्चा दिल्ली में आता है, यहाँ मिल सकती है आधार के माध्यम से। पीडीएस के लिए यदि वो व्यक्ति 6 महीने के लिए बिहार से दिल्ली आता है काम करने के लिए या पंजाब जाता है, तो उसको पीडीएस की सुविधा भी आज की डेट में नहीं है। आज आंध्रा में यदि आप किसी एक ज़िले के रहने वाले हैं तो आप किसी भी ज़िले में जाकर पीडीएस ड्रॉ कर सकते हैं। उसी तरह धीरे-धीरे ये सभी राज्य आगे आएँगे, जीएसटी की तरफ फैसला लेंगे, तो ये सारी सुविधाएँ लोगों को कहीं भी, मतलब 24 घंटे, आप ये नहीं है कि आप जहाँ के रहने वाले हैं वहीं पे ये सुविधा चाहिए, तो इसके अभी भी इसकी जो संभावनाएँ हैं वो सीमित हैं। क्योंकि आज पहली बार मुझे आप लोगों से रूबरू होने का मौका मिला है, तो मुझे लगा ये फीडबैक भी आपसे बहुत अच्छे से मिल सकती है भी किस तरह से किया जाए। एक बात, भारत में रोजगार की बहुत बड़ी समस्या है। आज यहाँ आकर ये बहुत सुनकर खुशी हुई कि ना केवल आप एक अच्छा उद्यम स्थापित किए हैं, आप और लोगों को भी रोजगार दे रहे हैं। त्यागी सर ने बताया अभी लगभग ये एक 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 वीएलई में लगभग तीन तीन लोग कार्यरत हैं, तीन लोगों को रोजगार देना, ये भी एक बहुत बड़ी हमारे देश के लिए चुनौती है। तो आपको वो भी सोचना है भी किस तरह से ये चीज़ें की जा सकती है। हम लोग एक आइडिया आजकल सोच रहे हैं कि उसी तरह एक व्यक्ति ने अंगूठा लगाया, कोई रिक्शा वाला है, कोई साइकिल की पंचर का दुकान है, उसको ज़रूरत है हज़ार रुपये की, तो उसने एक बार अंगूठा लगाया, उसकी आइडेंटिफिकेशन वेरीफाई हो गया। दूसरी बार अंगूठा लगाया, उसका कोई क्रेडिट स्कोर है वो आ गया। तीसरी बार उसने लिखा क्या बी बी सी से मुझे पाँच सौ रुपये का लोन मिल रहा है, तीसरी बार भी अंगूठा लगाया। पेपरलेस लोन की सुविधा बन सकती है जिसको छोटा सा पैसा चाहिए, और यदि उसने चुकता कर दिया तो उसकी वो लिमिट अगली बार बढ़ के एक हज़ार हो सकती है। जो चुकता करते जाएंगे उनकी लिमिट बढ़ती जाएगी, क्योंकि क्रेडिट की जो सिस्टम है पूरे दुनिया में, वो ये देखते हैं कि आपका क्रेडिट यदि आपने जितना लोन लिया उसको चुकता करके तो आपका क्रेडिट कार्ड में आपकी हिस्ट्री बढ़ती जाती है, आपका लोन की सीमा बढ़ती जाती है। कुछ चीज़ें मैं बताना चाहूँगा। देखिए, एक बहुत बड़ी उपलब्धि हमने 115 करोड़ लोगों को आधार दिए हैं, जिसमें लगभग एक चौथाई इस वर्कफोर्स ने दिए हैं। ये अपने आप में एक बहुत ही, मैं कहूँगा, जिसको कहते हैं गर्व महसूस करने की बात है। हमारे प्रधानमंत्री जी का आधार के ऊपर इतना विश्वास इसलिए है कि ये करप्शन फ्री इंडिया की तरफ, लोगों को घर बैठे सुविधा, फेसलेस, पेपरलेस, कैशलेस, ये तीनों चीज़ें आप लगभग अचीव करके दिखा रहे हैं कि उनको जो है ये सुविधाएं कैश के बिना, आपके पास डीजी पे है, पेपर फार्म भरने की बहुत जगह ज़रूरत नहीं है, जहाँ पे मोबाइल के थ्रू ये सुविधाएं उनको मिल रही हैं, जैसे भीम आधार है तो एक तरह से या आपने भीम के थ्रू पैसा ट्रांसफ़र कर दिया, प्रेजेंसलेस की भी सुविधा है। तो अब जब हमने ये कर दिया है, इस वक्त क्वांटिटी से क्वालिटी की तरफ मूव होना है। ऐसे में हमें ये ध्यान देना है कि लोगों का एक्सपीरियंस आधार के साथ, आधार आधारित सेवा के साथ बहुत अच्छा हो। वो आते हैं, आज आपने एक बहुत अच्छी सेवा सर ने शुरू करी, ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बेस्ड सिस्टम, क्योंकि अल्टीमेटली जब लोगों के टाइम की भी, टाइम सबसे बड़ी एक्चुअली कीमती चीज़ है। एक व्यक्ति का यदि एक दिन का रोजगार सिर्फ गांव सरकार से सेवा प्राप्त करने में निकल गया तो उसका डबल नुकसान है। वो कहीं पे बस पे चढ़ के आया, उसने खर्चा किया, उस दिन की उसकी रोजगार, उसकी मजदूरी मार गई। तो यदि हम उसके समय की भी बचत कर पाएँ तो आपने ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बेस्ड उसके लिए टाइम फिक्स कर दिया कि आप दस बजे आइए, साढ़े दस तक सेवा प्राप्त करके चले जाइए। आज मुझे बताया ये सेवा अभी हरियाणा में शुरू हो रही है, परंतु धीरे धीरे पूरे भारतवर्ष में फैल जाएगी। तो अब क्वालिटी के जो एस्पेक्ट हैं उसके बाद उनका फीडबैक लिया जाए। हमारे सीईओ साहब ने बात करी कि कहीं कहीं पर ये शिकायत चली जाती है कि साहब उसमें जो है एनरोलमेंट के पैसे ले लीजिए। आज माननीय मंत्री जी ने एक बहुत ही बड़ा अच्छा डिसीजन किया है। जबकि मैंने जो CSC देखे हैं काफ़ी जगह बोर्ड लगे हुए हैं, तो I think अब एक एक सेंटर में एक महीने में सब बोर्ड लग जाएंगे। तो ये चीज़ों पे भी देखने की ज़रूरत है। अभी हमने एक नई व्यवस्था शुरू करी है कि जब कोई भी आधार एनरोलमेंट करके हमारे पास आता है, अभी तक हम उसको केवल क्वालिटी के लिए चेक करते थे, अब उसके साथ हमने डॉक्यूमेंट देखने शुरू किए कि उसके पास डॉक्यूमेंट क्या है। तो मैं कुछ अनुभव आपके साथ शेयर करना चाहूँगा।
पहली उदाहरण कि जो नॉर्मल एनरोलमेंट है, मैं एचओएफ की बात नहीं कर रहा, सीएलसी की बात नहीं कर रहा, जो एक नॉर्मल एनरोलमेंट एडल्ट का है, मेरा जब मैं एक एक आधार को दिखवाता हूँ तो जो मेरा रिजेक्शन 0.62 परसेंट था वो बढ़कर 50 गुना बढ़कर 33 परसेंट हो गया है। और ये कब है? जब मैंने केवल एक्सपेरिमेंट के तौर पर थोड़े से 10-12 हज़ार आधार चेक करने शुरू किए। इसलिए आप ये मैसेज जगह जगह ले जा सकते हो। उसमें किस तरह की गलतियां सामने आती हैं? एक गलती सामने आई कि किसी के पास एड्रेस प्रूफ नहीं है, आइडेंटिटी प्रूफ नहीं है। आधार का सबसे बड़ा ये एडवांटेज है कि कोई भी व्यक्ति उसको कोई गजटेड अफसर उसको अपने लेटर हेड पर लिखकर मोहर लगाकर साइन करके सर्टिफाई कर सकता है। फोटो पे मोहर लगनी चाहिए। तो हमने देखा कि उसमें जो है उसमें मोहर नहीं है, लेटर हेड पे लिखा हुआ नहीं है, साइन भी नहीं है, और बाकी छोड़िए खाली कई बार उसमें लिख दिया गया कि मैं प्रमाणित करता हूं कि मैं NARENDRA BHOOSHAN को जानता हूं, उनका ये एड्रेस, फोटो, ना ऊपर लेटर हेड, ना नीचे मोहर, ना कोई साइन, प्लेन कागज पे किसी ने लिख दिया। यहां तक कि खाली पेज भी उस पर कर दिए गए। तो अब दो तीन तरह की समस्या है। एक उस व्यक्ति के लिए सोचिए, उसको पेंशन मिल रही होगी, उसकी पेंशन आजकल क्योंकि सबके लिए आधार जरूरी हो गया है, वो बड़ी मुश्किल से अपनी एक दिन की मजदूरी को खराब करके उसने अपना एनरोलमेंट किया होगा। यदि इस तरह से रिजेक्ट होने लगे तो बहुत बड़ी समस्या है। इनवैलिड डॉक्यूमेंट की बहुत बड़ी समस्या है। एचओएफ में यही रेशो जो लगभग एक परसेंट था वो बढ़कर अभी ये छोटे हम रैंडम बेसिस पे कर रहे हैं, हर लैंग्वेज में हम 200-200 चेक करते हैं, तो अभी पूरे उसके नहीं कर रहे हैं। हाँ, हर लैंग्वेज के हम 500 पैकेट चेक करते हैं जैसे रोज। आप सोचिए एचओएफ में क्या हो रहा है कि आपको प्रूफ ऑफ रिलेशनशिप देना है। अगर मेरे बच्चे का बनना है आधार तो पार्थ सारथी सन ऑफ NARENDRA BHOOSHAN का प्रूफ देना है, परंतु ज़्यादा गलती जो है उसमें NARENDRA BHOOSHAN का आधार कार्ड लगा देते हैं, तो उससे नहीं प्रूव हो रहा अभी पार्थ सारथी सन ऑफ NARENDRA BHOOSHAN है, तो प्रूफ ऑफ रिलेशनशिप लगना है, ये शायद अंडरस्टैंडिंग की बात है। तो इस तरह की गलतियां बहुत निकल कर सामने आ रही हैं, इनवैलिड डॉक्यूमेंट्स की हैं। फिर कहीं कहीं डॉक्यूमेंट जो हम समझते हैं कि फोटो अच्छे से नहीं खींची गई, डॉक्यूमेंट नहीं पढ़ने में आ रहा, यद्यपि वो भी परसेंटेज बहुत ज़्यादा है। और दो परसेंट हमारे सामने फ्रॉड भी निकल के आ रहे हैं, जिसमें हमें मजबूरी में एक्शन करने पड़ते हैं। कि एक तो मैं खुद बाई चांस एक दिन चेक कर रहा था तो डॉक्यूमेंट की जगह पर छिपकली की फोटो लगी आ गई। तो अब जो है इस तरह की शरारती, तो आपने सोचा कि ये अब कोई गलती नहीं हो सकती है, तो उसको तुरंत ब्लैक लिस्ट किया जाए। तो मेरी आप सबसे अनुरोध है कि जब हम सब इतना अच्छा काम कर रहे हैं, हम प्रधानमंत्री जी के सपने को पूरा कर रहे हैं, ऐसे जो एक परसेंट लोग हैं, कहते हैं एक, एक जो खराब, एक खराब सेब पूरे सेबों को खराब कर देता है, एक जो मछली पूरे उसको तालाब को गंदा कर देती है। तो ऐसे यदि हमारे में से ही कोई भटक गया, ये हमारी जिम्मेदारी है, हमें पता चलता है, हम उसको सारे लोग फोन करके करें। सबसे बड़ा प्रेशर पीयर प्रेशर होता है कि आपस में एक दूसरे को, क्योंकि इस स्ट्रॉन्ग मूवमेंट को जिस तरह इतनी दूर तक हम पहुंचे हैं, आधार चूंकि खास तौर पे भ्रष्टाचार मुक्त भारत से जुड़ा है, जो सपना है हमारे प्रधानमंत्री जी का, हमारे माननीय मंत्री जी का, तो उससे जुड़ा हुआ है। इसलिए इसमें तो भ्रष्टाचार का नामो निशान नहीं होना चाहिए। मुझे बड़ी खुशी हुई, मैं उस लड़का जो पहले नंबर से आया था उससे पूछ रहा था अभी, ये अवार्ड आज जिस तरह से अवार्ड मिले, जिस तरह से आप काम करते हैं, घर घर जाकर यहाँ स्टोरियाँ सुनाई गई। अक्सर जो हमारे पास ईमेल आते हैं, बाई चांस एक एक कंप्लेंट का मैं ईमेल पढ़ता हूँ तो वही जो है कि नब्बे छियानवे साल का हूँ, मेरा आधार बना है, मैंने एनरोलमेंट किया, कैंसिल हो गया, मेरे घर मशीन भेज दीजिए, इस तरह के हमारे पास बहुत दरखास्तें आती हैं। तो ये जिम्मेदारी हमारे फौजी के तौर पे जो मैदान जंग में है वो आप ही ये अचीव कर सकते हो। और आज मैं सुनकर बड़ी खुशी हुई कि आपने ये सब किया है। तो इसलिए यदि कहीं पर ऐसी कोई भी गलती हो रही है, ये जिम्मेदारी भी आपके ऊपर है कि उस जिले के जो बी एल ई हैं वो कहें, उनको यदि पता चलता है, रेपुटेशन से पता चल जाता है भी ये व्यक्ति खराब काम कर रहा है, तो आसपास के पांच लोग उसके कहें कि इस मूवमेंट को बदनाम ना करें। तो ये भी एक जिम्मेदारी के साथ हमको आगे बढ़ाना होगा। परंतु इस मूवमेंट की अचीवमेंट्स कम नहीं है। जो पचास हज़ार आधार सिस्टम में केवल अभी दस हज़ार करोड़ खर्च नहीं हुए हैं, सात आठ हज़ार करोड़ पूरे शुरू से आखिर तक सभी चीज़ों में टोटल खर्चा जो है, जिसमें चालीस या पचास रुपए जो आधार एनरोलमेंट का, वो सब जोड़ते हुए और उसकी बजाय में केवल भारत सरकार का आप सोचिए पचास हज़ार करोड़ रुपया बच चुका है। देश में ईमानदारी की लहर है, आप देख रहे हो लोगों को घर घर बैठे सुविधाएं मिल रही हैं। उसका जो एक बेनिफिट होता है, जो मैंने कहा कि जिस किसान की एक दिन की मजदूरी बच गई, उसकी भी एक तरह से उतनी इनकम बढ़ गई, तो वो सब नहीं जोड़ रहे अभी। जो सीधा सीधा सरकार के खाते से पैसा गया वो कम किया, तो वो पचास हज़ार करोड़ बच गया। वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट कहती है कि भारत में ग्यारह बिलियन डॉलर which means सत्तर हज़ार करोड़ हर साल बचाए जा सकते हैं। मैं जो पचास हज़ार करोड़ की बात कर रहा हूँ वो पिछले तीन चार साल की बात है, मतलब पंद्रह सोलह सत्रह हज़ार करोड़ हर साल, सत्तर हज़ार करोड़ हमारे जो हैं बचाए जा सकते हैं। आप सोचिए सत्तर हज़ार करोड़ की कितनी सड़क, कितनी बिजली, कितने स्कूल, कितने बच्चों को पढ़ा के हम आगे ले जा सकते हैं। और ये जो जितना पैसा बच रहा है, मैं देख रहा था कि आप जोड़िए जस्ट के एक दो लाख वी एल ई पचास हज़ार करोड़ कितना आपका कंट्रीब्यूशन है भारत सरकार का ये पैसा बचाने में, और राज्य सरकारों का भी हम अभी नहीं जोड़ रहे हैं। तो आज ये एक बहुत अच्छा फंक्शन यहाँ पर हुआ। हम भारत सरकार की, अपने भारत की तरक्की में एक बहुत बड़ा योगदान दे रहे हैं और इस बात पर हमें गर्व होना चाहिए। हमें निश्चित तौर पर इस मूवमेंट को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है और इस मूवमेंट को जितनी मजबूती से आपने अब तक इसको बढ़ाया है, जिस तरह से मुझे बड़ी खुशी हुई भी, नॉर्मली दस से पाँच आप लोगों ने इशू उठाया, पर आप अभी मैं किसी से बात कर रहा था हिमाचल के, उन्होंने कहा छः बजे लोग घर में आ जाते हैं कि साहब जो है ये कर दीजिए काम, हमें जाना है। तो यदि इस तरह की चीज़ें जो हैं, ये एक हमारी प्रतिबद्धता देश के प्रति दिखाई देती है कि हम करते हैं, उसके उसमें आप अपना योगदान इसी तरह करते रहें। मैं आप सबको आश्वस्त करना चाहूँगा UIDAI की तरफ से, आपको, दिनेश त्यागी जी को, कि जो भी आपको UIDAI से किसी तरह के सहयोग की ज़रूरत होगी, हम देने के लिए पूरी तरह से कटिबद्ध हैं। धन्यवाद, thank you.